हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम बात करेंगे Lithium Reserves के बारे में। हम लोगों की एक नई सीरीज जो है शुरू करी गई थी, जिसमें जितनी भी करंट इवेंट्स हैं उसे हम लोग पाँच मिनट से छः मिनट में डिस्कस करते हैं। क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, पहले ज़रूरी क्यों थी, फ्यूचर एस्पेक्ट क्या है और करंट सिनेरियो में इसकी क्या है। तो आज हम बात करेंगे Lithium Reserves के ऊपर। Lithium रिजर्व रिसेंटली न्यूज़ में था क्योंकि जम्मू कश्मीर में 5.9 मिलियन टन लिथियम आयन जो है रियासी डिस्ट्रिक्ट में पाया गया था। बट आज न्यूज़ आई है कि वहां से कई ज़्यादा क्वांटिटी में जो Rajasthan है वहां पे लिथियम रिजर्व जो है वो पाए गए हैं। तो अब हम लोग इसको पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात करूं लिथियम रिजर्व की, तो लिथियम रिजर्व पाए गए हैं Rajasthan के देगाना जिले में। अब देगाना जिले की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे आप लोगों को याद रखना है सिटी का नाम, ये है नागौर सिटी। नागपुर से इसको कंफ्यूज मत करिएगा, बहुत सारे बच्चे यहाँ पे इसमें कंफ्यूजन कर रहे हैं। तो हुआ क्या, आज ही इंडिया के द्वारा डिस्कवर करा गया है Lithium Reserves को, जो कि Rajasthan के देगाना डिस्ट्रिक्ट में करी गई है। रिसेंटली न्यूज में मैंने आपको जैसे अभी बताया 5.9 मिलियन टन ऑफ रिजर्व जो थे वो J&K की रियासी डिस्ट्रिक्ट में पाए गए। अब यहाँ पे लिथियम रिजर्व मिलना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये अब हमारा जो एक नेट जीरो एमिशन गोल है उसकी तरफ हमारे स्टेप्स को बहुत तेजी से बढ़ाते जा रहा है। अब लिथियम को वाइट वाइट गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है और सबसे ज्यादा इसका जो मेनली यूज आज की डेट में आप लोगों को देखने को मिल रहा है वो है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में। इंडिया की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे हमारा टारगेट ये है कि 30% जो हमारी सेल्स होंगी टोटल नंबर ऑफ व्हीकल, आज की डेट में आप लोग देख रहे हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं रोड पे, लेकिन अब जो मेन टारगेट है 2030 का वो ये है कि थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट जितनी भी सेल होगी उसमें जो मेजॉरिटी पोर्शन होगा आ, हमारा वो ईवी के उसमें से आएगा, और जो नॉन फॉसिल एनर्जी कैपेसिटी है उसको भी 500 गीगावाट तक पहुंचाने का हमारा जो एक टारगेट है 2030 की अगर मैं बात करूं नेट जीरो एमिशन की, तो यहाँ पे ये हम लोग एक पिक्चर लेके चले हैं जिसके लिए ये स्टेप्स काफी इंपॉर्टेंट माने जा रहे हैं। अब यहाँ पे थोड़ी सी बात करूं कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने डिस्कवर करा है Lithium Reserves को Rajasthan में, ठीक है। Rajasthan में कहाँ पे, देगाना जिले में रिवान रिनवांत हिल्स है, जहाँ पे एक टाइम पे टंगस्टन भी जो है वो पाया गया था। अब कैपेसिटी की बात की जाए तो वो अभी डिस्क्लोज नहीं की गई, बट ये माना जा रहा है कि ये जम्मू कश्मीर से भी बहुत ज्यादा क्वांटिटी में वहां पे पाया जाएगा। अब दो सवाल सबके दिमाग में आते हैं कि अगर लिथियम रिजर्व ऐसा तो है नहीं कि कोई आके यहाँ पे छोड़ के जा रहा है, लिथियम रिजर्व अगर यहाँ पे पड़े थे तो आज ही हम लोग इसको ढूंढ क्यों नहीं है। तो देखो, सबसे पहली चीज बताऊं, लिथियम माइनिंग की अगर बात की जाए तो ये नॉन प्रॉफिटेबल मानी जाती थी एक समय पे, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा जरूरत इसकी नहीं थी उस समय, लेकिन गवर्नमेंट ने उस समय इसकी जो माइनिंग थी उसको परस्यू नहीं किया, लेकिन जो इंक्रीज डिमांड आप लोग देख रहे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की, उसकी वजह से जो लिथियम है अब एक जो है टॉप प्रायोरिटी पे पहुंच चुका है। रीजन क्या है अभी यहाँ पे देखो, इंडिया जो है अब सेल्फ सफिशिएंट हो जाएगा, इससे हम लोगों की जो एनर्जी सिक्योरिटी, जैसे मैंने आपको नेट जीरो का बारे में बताया, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि हम लोग अब यहाँ पे चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों का जो इम्पोर्ट है, जो हम लोग इम्पोर्ट करते हैं काफ़ी सारी लिथियम आयंस बैटरीज, तो ये सब अब कम होगा और जिसकी वजह से हमारा ट्रेड डेफिसिट भी जो है वो इम्प्रूव हो जाएगा। अब थोड़ी सी बात करेंगे कि फ्यूचर एस्पेक्ट इसका क्या है। देखो अगर इंडिया की बात करूँ तो लिथियम आयन मार्केट जो है एक्सपेक्टेड ग्रोथ इसकी कही जा रही है 116 गीगावाट और जो कि फाइनेंशियल ईयर 2030 में होगी। अगर आज की बात की जाए तो ये तकरीबन 2.6 पे है, जिसमें आप लोग देख सकते हैं कि 80% ये ग्रोथ जो है वो आप लोग देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की अगर बात की जाए तो 90% ओवरऑल मार्केट होल्ड करने की भी बात कही गई थी एज पर जेएम के रिसर्च रिपोर्ट, जो कि इंस्टीट्यूट ऑफ एनर्जी इकोनॉमिक्स और फाइनेंशियल एनालिसिस के साथ बनाई गई थी। आज की डेट में करंट सिनेरियो ये है कि चाइना बहुत हद तक डोमिनेट कर रहा है लिथियम माइनिंग और प्रोसेसिंग को, और इंडिया जो है वो काफ़ी हद तक डिपेंडेंट है हमारे इंपोर्ट्स को लेके जो हम नेबरिंग कंट्रीज के साथ करते हैं। और इस तरीके से जो डिस्कवरी हो रही है लिथियम आयन की, लिथियम रिजर्व्स की इंडिया में, ये इंडिया को काफ़ी ज़्यादा इनेबल कर देगी हम लोगों की जो डिपेंडेंस है फॉरेन कंट्रीज पे, और का, काफ़ी ज़्यादा ये कंट्रोल कर पाएगी जो फ्लक्चुएटिंग प्राइस आ रहा है लिथियम का। और हो सकता है कि कल के टाइम में आने वाले फ्यूचर में आपकी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और सस्ती हो जाए। और इंडिया आज की डेट में भी अब इस पोजीशन में है कि ये थर्ड लार्जेस्ट मार्केट बन सकती है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए, और आने वाले चार सालों में ही हम लोग इस पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं। और इसी वजह से जो इन्वेस्टमेंट अब हो रही है लिथियम के रिजर्व्स के ऊपर, वो काफ़ी प्रॉमिसिंग होगी नियर फ्यूचर। तो इसीलिए आप लोग देख सकते हैं ये जो लिथियम को लेके जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बार बार जो अपडेट दे रहा है, ये काफ़ी एक पॉजिटिव न्यूज़ है। और इसके साथ जो फ्यूचर होगा वो काफ़ी ज़्यादा अब आपका इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे भी शिफ्ट होता हुआ आपको भी दिख रहा होगा। बहुत सारी गाड़ियाँ आज की डेट में आपको पहले के कंपैरिजन में दिख रही है, और ये कॉन्टिन्यूसली जो ग्रोथ है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसीलिए आज जो न्यूज़ थी काफ़ी इंपॉर्टेंट थी लिथियम रिजर्व्स को लेके। आप लोगों को दोनों चीज़ों को याद रखना है। जम्मू कश्मीर में अभी रिसेंटली 5.9 मिलियन टन्स पाए गए थे, कहाँ पे? वो था रियासी डिस्ट्रिक्ट में। और अगर बात करूं Rajasthan की तो इस जगह का नाम क्या है? इस जगह का नाम है देगाना नागौर। इसको आप लोग नागपुर से कंफ्यूज मत करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये लेक्चर सीरीज आपको पसंद आ रही है तो आप लोग प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, और जो ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। Okay guys, see you soon, bye bye, take care, all the best.